गुड मॉर्निंग फ्रेंड, जय माता दी। तो अभी सुबह के 5:30 हो रहा है और मैं मॉर्निंग वॉक पे निकल गई हूँ। देख सकते हैं अभी कोहरा अभी से ही स्टार्ट हो गया है, कितना ज़्यादा कोहरा है। तो चलिए मॉर्निंग वॉक करके आती हूँ, तो फिर आप लोग से मिलती हूँ। तो यहाँ पे टहलने के लिए निकल गई हूँ और यहाँ पे होता है लक्ष्मी पूजा हमारे बंगाल में, तो उसी का पंडाल है ये। अभी मेला लगा हुआ है, तो सुबह का टाइम है तो सारे कुछ अभी जो है वो बंद है और शाम में यहाँ पे मेला लगता है, 4-5 दिन तक ये मेला रहता है। तो मॉर्निंग वॉक मैं जो है वो काफ़ी दिन बाद स्टार्ट की हूँ, बहुत अच्छा लगता है मॉर्निंग वॉक करने में। तो यहाँ छुट्टियों का दिन था और त्यौहार का दिन होता है ना, दशहरा था, तो घूमने फिरने में ही सारा छुट्टी जो है वो निकल गया। कुछ भी घर का क्लीनिंग भी नहीं की हूँ। तो मैं थोड़ी चलो अभी बच्चे लोग सोए हैं तब तक कुछ कुछ हल्का फुल्का जो काम है वो सब मैं निपटा लेती हूँ। बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि मतलब जब भी आप थंबनेल देख के और कमेंट करते हैं ना तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। आप वीडियो के पूरा वीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। मैं जो भी नेचुरल तरीका है वही सारी चीज़ें बताती हूँ कि आप वॉक करिए, एक्सरसाइज करिए, उसके साथ आप 32 बार फॉर्मूला अगर अपनाएंगे ना, 32 बार फॉर्मूला क्या है, कोई भी चीज़ को अच्छे से च्यू करके खाना है, आराम से पानी को भी सिप करके पीना है। तो ये चीज़ें आप करेंगे ना, एक्सरसाइज और वॉक के साथ मैं बोलती हूँ कि ये चीज़ें करेंगे तभी आपका वज़न कम होगा। तो सारी चीज़ें एक साथ जब मिल जाते हैं ना, छोटे छोटे चीज़ें, तो आपको ज़रूर बेनिफिट देंगे। मैं यहाँ पे अजवाइन और जीरा दोनों का मॉर्निंग ड्रिंक रेडी की हूँ। इसको आप फैट कटर ड्रिंक भी कह सकते हैं। आज सौंफ नहीं था, नहीं तो मैं इसमें सौंफ भी ऐड करती हूँ। सौंफ काफ़ी दिन से रखे रखे ना थोड़ा सा काला पड़ गया था, तो मैं उसको बाहर फेंक दी हूँ। फिर लाऊंगी नया तो फिर से मैं सौंफ भी इसमें ऐड करूँगी। और यहाँ पे मैं अपने लिए पोहा बना रही हूँ, जिसमें मैंने करी पत्ता तो मैं मतलब हमेशा ही डालती हूँ। करी पत्ता जो है ना आपके वेट लॉस में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है और हेल्थ के बेनिफिट से ना बहुत अच्छा है। तो करी पत्ता मैं ज़्यादातर यूज करती हूँ। करी पत्ता, राई और मिर्चा का तड़का लगा दी थी, नमक हल्दी डाल दी थी। बाहर की चीज़ें आज कुछ भी मैं नहीं डालूँगी। जब सबके लिए बनाती हूँ तो उसमें बादाम, मुरमुरा ये सब चीज़ें मैं डाल देती हूँ, बट जब अपने लिए स्पेशली बनाती हूँ तो मैं बाहर की चीज़ें अवॉइड करना चाहती हूँ। तो जितना हो सके ना आप अपना डाइट जो है ना, मैं हमेशा बोलती हूँ अपने से ही फॉलो कर सकते हैं। बाहर की चीज़ें जितना हो सके उतना कम खाइए और चीनी तो बिल्कुल भी कम कर दीजिए। मैं गुड़ वाला चाय ले रही हूँ अभी। और मतलब त्यौहार में होता है ना कि उतना ज़्यादा हम लोग नहीं कर पाते हैं, मिठाई वगैरह ये सब कुछ कुछ खा ही लेते हैं, या फिर बाहर का भी चीज़ जब घूमने जाते हैं तो खा ही लेते हैं। बट अभी मैं फिर से स्टार्ट कर दी हूँ, तो अभी मैं चीनी और आलू ये सारी चीज़ें जो है ना वो बहुत हद तक कम कर दूँगी। ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि मैं घर में बनाऊँगी ही नहीं, क्योंकि सबके पसंद का ध्यान रखना पड़ता है और एक ही चीज़ आप लगातार नहीं बना सकते। मैं कम कर देती हूँ, ये बोल रही हूँ कि मैं थोड़ा थोड़ा करके हर चीज़ें कम करती हूँ। तो नाश्ता करने के बाद यहाँ दोपहर में मैं चावल बना रही थी, उसमें ही बस ये सारी चीज़ें डाल दी थी, सारे वेजिटेबल वगैरह, और थोड़ा सा मैंने बिरयानी मसाला डाल दिया और चावल को मतलब तहरी टाइप का मैंने चावल बना दिया। तो अभी तहरी जो है ना वो बहुत ज़्यादा हम लोगों को पसंद आता है। आप लोगों को कैसा लगता है ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। जब भी मैंने वज़न कम किया है ना, चावल खा के ही किया है, तो मैं जितना क्वांटिटी में पहले खाती हूँ उससे बहुत कम खाती हूँ। और 32 बार फॉर्मूला में आप सब कुछ खा सकते हैं, लेकिन उसके साथ एक्सरसाइज और वॉक मैं हमेशा बोलती हूँ आपको करना है, तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। यहाँ पे मैंने बादाम और चना दाल का चटनी बना लिया और चावल के साथ इसको हम लोग तहरी के साथ ये चटनी या रायता दोनों में से कोई एक चीज़ मैं ज़रूर बनाती हूँ। तो आज मैंने चटनी बनाया है। तो दोपहर में मैं आज यही खाने वाली हूँ। इसी के साथ इस ब्लॉग का एंड करने वाली हूँ। मिलती।